नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ मकर लगन व सिंह राशि के जातकों के लिए april 2021 का समय कैसा रहेगा। इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे। अगर आपका कॉम्बिनेशन भी मकर लगन व सिंह राशि का है तो आप अप्रैल माह का राशिफल देखकर लाभ उठा सकते हैं। मकर लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जो लगन कुंडली है उसमें जो पहला भाव है उसमें 10 नंबर की राशि है, इसका अर्थ है आपका मकर लगन है। और चंद्रमा जो है आपके अष्टम भाव में 5 नंबर की राशि में बैठा है, इसका अर्थ है आपकी सिंह राशि। यानी मकर लगन व सिंह राशि के जातकों के लिए अप्रैल का महीना वर्ष 2021 में कैसा जाएगा, इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे। मेरा यह मानना है कि अगर आपका मकर लगन व सिंह राशि है तो देवगुरु बृहस्पति का ये जो कुंभ राशि में भ्रमण हो, हो रहा है 6 april 2021 से आने वाले एक साल तक, ये आपके लिए बहुत बढ़िया जाने वाला है और आने वाला एक साल आपका बहुत अच्छा रहेगा अगर आपका मकर लगन व सिंह राशि का कॉम्बिनेशन है। ये आपको अभी इस वीडियो में पता लग जाएगा। सबसे पहले हम देखें कि मकर लगन और सिंह राशि के लिए ग्रहों की क्या स्थिति है। मकर लगन में शनि महाराज खुद विद्यमान है मकर राशि में और माह के आरंभ में उनके संग देवगुरु बृहस्पति भी होंगे। उसके बाद 6 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में चले जाएंगे और दूसरे भाव में आ जाएंगे जहां का वो बहुत अच्छा फल देते हैं। जैसे मैं आपको बताती हूँ कि देवगुरु बृहस्पति 2, 5, 7, 9 और 11 का अच्छा फल देते हैं, तो देवगुरु का भ्रमण दूसरे भाव में हो रहा है और दशम भाव पर दृष्टि है। माह के आरंभ में सूर्य जो है, सूर्य बुध व शुक्र की होते हुए युति होगी तीसरे भाव में। इसमें सूर्य और शुक्र जो है तीसरे भाव में बहुत अधिक पॉजिटिव होते हैं। 14 अप्रैल के बाद सूर्य बुध शुक्र चौथे भाव में चले जाएंगे। माह के आरंभ में पंचम भाव में वृषभ राशि में राहु व मंगल की युति होगी और उसके बाद 13 अप्रैल के बाद जो मंगल छठे भाव में चले जाएंगे वो माह का बहुत अच्छा फल देते हैं और एकादश भाव में वृश्चिक राशि के केतु हैं। तो ये गोचर तो है मकर लगन का। सिंह राशि की बात करें तो चौथे भाव में केतु हैं, छठे भाव में शनि महाराज विद्यमान है और शनि महाराज छठे भाव का बहुत शानदार फल देते हैं। शनि महाराज 3, 6, 11 का बहुत अच्छा फल देते हैं और 6 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति सप्तम भाव में चले जाएंगे जहाँ का बहुत अच्छा फल देते हैं। इसमें एक ध्यान रखने की बात है कि सिंह राशि वो भाग्यशाली राशि है कि जहाँ पर शनि और गुरु उसी जगह पर चल रहे हैं जहाँ का वो बहुत बढ़िया फल देते हैं। शनि महाराज 3, 6 और 11 में से का फल देते हैं तो उसमें छठे स्थान पर चल रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति 2, 5, 7, 9 और 11 में से का अच्छा फल देते हैं, उसमें से सप्तम स्थान पर चल रहे हैं। माह के आरंभ में अष्टम भाव में मीन राशि में सूर्य बुध व शुक्र की युति होगी और 13 अप्रैल के बाद मेष राशि में चले जाएंगे सूर्य बुध व शुक्र। माह के आरंभ में दशम भाव में वृषभ राशि में मंगल राहु की युति और एकादश भाव में 13 अप्रैल से मंगल चले जाएंगे मिथुन राशि में। तो ये तो है ग्रहों की स्थिति मकर लगन व सिंह राशि के जातकों के लिए। अब आप ये देख लीजिए कि ये आपको आइडिया हो गया है कि इस समय अगर हम बात करें कि दो बड़े ग्रहों की, गुरु और शनि, तो उसमें सिंह राशि को तो शनि की शुभता भी मिली हुई है, गुरु की शुभता भी मिली हुई है और मकर लगन को गुरु की शुभता मिली हुई है और इसमें शनि महाराज केंद्र में बैठ के शश योग बना रहे हैं और उनकी अपनी उच्च राशि पर दृष्टि है। इसलिए मेरा मानना है कि अगर आपका मकर लगन व सिंह राशि का कॉम्बिनेशन है तो अप्रैल का महीना कम से कम आपके लिए 80 परसेंट तक शानदार जाने वाला है। अब हम बात करें किस संदर्भ में। सबसे पहले बात करें कैरियर के लिए। कैरियर के लिए समय ऐसा है कि आपके कैरियर में अब बढ़ोतरी होगी। अभी तक आपका कैरियर जो पिछले दो साल से रुका हुआ था उसमें गति आ जाएगी। अगर आपके पास जॉब नहीं है, आपको जॉब मिल सकती है। वर्तमान जॉब को आप बदलना चाहते थे, आप जॉब बदल सकते हैं। आपका कोई प्रमोशन ड्यू था तो प्रमोशन होने की संभावना है, लेकिन इसके साथ ही एक ध्यान रखने की बात कि इस समय ग्रहों की जो स्थिति है कि दशम और चतुर्थ भाव राहु केतु के अक्ष में आ गया है और लगन पर शनि चल रहा है। ये इस बात का संकेत है कि आपका वर्तमान जॉब में ट्रांसफ़र हो सकता है। जैसे अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो आपका ट्रांसफ़र हो सकता है और उसमें भी क्योंकि ग्रहों की स्थिति अच्छी है गुरु और शनि की, इसलिए ट्रांसफ़र अच्छी जगह होगा, आपको ज़्यादा निराश नहीं होना पड़ेगा। अब इस ट्रांसफ़र में यह भी निर्भर करता है कि आपकी जन्म कुंडली में दशाएँ किसकी चल रही हैं। अगर दशाएँ ऐसे ग्रहों की चल रही होंगी जो दशमेश, नवेश और लाभेश हैं या धनेश हैं तो ट्रांसफ़र आपका अच्छी जगह पर होगा और प्रमोशन के साथ होगा। लेकिन अगर दशाएँ कुछ नेगेटिव ग्रहों की चल रही होंगी तो हो सकता है ट्रांसफ़र थोड़ा सा नेगेटिव हो जाए। मकर लगन व सिंह राशि के लिए यह समय हर काम में सफलता का है, क्योंकि गुरु दूसरे भाव में देखे अपना पॉजिटिव फल दे रहे हैं और यहाँ पर गुरु सप्तम भाव से एकादश भाव को देख रहे हैं, यहाँ से गुरु दशम भाव को देख रहे हैं। आपको मान सम्मान पर प्रतिष्ठा मिलेगी। पिछले दो साल से मकर लगन के जो जातक स्ट्रगल कर रहे थे उनकी सारी स्ट्रगल खत्म होगी। समाज में उनका मान सम्मान दोबारा स्थापित होगा। अप्रैल के महीने से उसकी शुरुआत हो रही है। दाम्पत्य सुख के आपका उत्तम रहेगा। देवगुरु बृहस्पति कुछ सप्तम भाव में आ जाएँगे और क्योंकि धन भाव में देवगुरु बृहस्पति यहाँ विराजमान है और यहाँ से गुरु की दृष्टि एकादश भाव पर है और तेरह अप्रैल से मंगल लाभ भाव पर आ रहे हैं, तो तेरह अप्रैल के बाद जो है धन आने के आपके पास नए मार्ग बनेंगे। जो विवाह के इच्छुक युवक व युवती हैं उनका अप्रैल के समय में विवाह का रिश्ता तय हो सकता है, विवाह भी हो सकता है। आपको अगर कोई हेल्थ से जुड़ी प्रॉब्लम चल रही थी और आपका मकर लगन व सिंह राशि है तो ऐसी स्थिति में आपके स्वास्थ्य में सुधार आएगा, क्योंकि अब गुरु की दृष्टि आपके लगन पर होगी। यह समय ऐसा है कि मकर लगन व सिंह राशि के जातक नई आशा व आत्मविश्वास का अनुभव करेंगे। आप अगर अपनी संतान प्लान करना चाहते हैं तो आप संतान प्लान कर सकते हैं और आपको अपनी संतान से जुड़ी खुशखबरी भी इस समय मिलेगी। तेरह अप्रैल से जो मंगल तीसरे भाव में आ रहे हैं, एकादश भाव में आ रहे हैं मिथुन राशि में, वो इस बात का संकेत है कि आपको आपकी जो प्रॉपर्टी है, कहीं पे भी प्रॉपर्टी है, उससे इनकम होने का योग बन रहा है। यानी जैसे आपको किराए से इनकम हो जाए या प्रॉपर्टी आप कहीं किराए पे चढ़ा दें उससे इनकम हो जाए। लेकिन साथ ही एक सावधानी रखनी है कि ये जो भाग्य भाव में सूर्य बुध व शुक्र की युति रहेगी वो इस बात का संकेत दे रही है कि आपके पिता से आपके मतभेद हो सकते हैं।
और माह के आरंभ में एक से लेकर तेरह अप्रैल तक सूर्य जो है अष्टम में रहेंगे सिंह राशि में। तो आपको सरकार से जुड़े काम में सावधानी रखनी है, जो सरकारी नौकरी में है कि ऑफिस में किसी उच्च अधिकारी से कोई प्रकार का विवाद ना हो जाए, कोई टेंशन ना हो जाए। छठे भाव में शनि इस बात का संकेत दे रहे हैं कि अगर आपके शत्रु आपको कोशिश करेंगे परेशान करने की तो शत्रु बुरी तरह से पराजित होंगे। कुटुंब भाव में देवगुरु बृहस्पति का गोचर इस बात का संकेत दे रहा है कि आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ेगी, घर में कई तरह के मांगलिक कार्य होंगे। तो अगर हम बात करें कि मकर लगन व सिंह राशि का कॉम्बिनेशन अगर आप लोगों का बनता है तो अप्रैल का महीना आपका बहुत शानदार जाने वाला है और मेरी गणना के अकॉर्डिंग 80 परसेंट तक का आपका समय अच्छा जाने वाला है। अब इसका रिजल्ट आपको कितना मिलता है निर्भर करता है कि आपकी कुंडली में दशाएं कैसी हैं। अगर आपकी दशाएं और भी अधिक पॉजिटिव हुई तो रिजल्ट और भी बढ़िया होगा और दशाएं थोड़ी सी नेगेटिव हुई तो हो सकता है रिजल्ट फिफ्टी सिक्सटी परसेंट चला जाए। तो, तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताने की कोशिश करी कि अगर आपका मकर लगन व सिंह राशि है तो वर्ष 2021 में अप्रैल का महीना आपका कैसा जाएगा। तो दर्शकों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप भी चाहते हैं कि अप्रैल के माह में मैं आपके किसी कम्बिनेशन पे वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूंगी सबके लिए वीडियो बना सकूं। और इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।